माशायला, इसे जवान कांजे हो, तो पूरे चप को भी जवान को दी जाता। मैं 4-5 महीने से मैं विस्तरी पे था, और जैसा आप लोगों को मैं से एकसर लोगों को मालूम है, कि यह जो मेरा घुटना है, कि नौ बार खुदा गया। मैं डाक्ट्रों से कहता था कि डाक्टर साथ इसमें चेन लगा दिये, जब खोलना हो, खोल लिया कि यह बन कर दिया। बाराल मैंने हिम्मत से काम लिया, आपकी महब्बत में मैं हादिर हो गया, रियस्ता का मुशारा था, मैंने सुचा कि मुझे जाना चाहिए, तुछ शेर पढ़ना चाहिए, मैं तुछ शेर मैस करा हूँ, आइक यू, सिर्फ तवज्यो जाता हूँ, एक मतला यह है के, हर एक आवाद अब उर्दू को पर्यादी बताती है, हर एक आवाद अब उर्दू को पर्यादी बताती है, यह पंगली फिर भी अब तक खुद को शेरादी बताती है, हर एक आवाद अब उर्दू को पर्यादी बताती है, यह पंगली फिर भी अब तक खुद को शेरादी बताती है, कई बाते महबत सब को बुन्यादी बताती है, कई बाते महबत सब को बुन्यादी बताती है, जो पर्यादी बताती थी, वही दादी बताती है, जहां पिछले कई बरसों से काले नाग बेचने हैं, वहाँ एक खुदला जो योगत था, दादी बताती है, कई बाते महबत सब को बुन्यादी बताती है, अलंदर संगे मरमर के मकानों में नहीं मिलता, मैं अखिली थी हूँ बनिय की दुकानों में नहीं मिलता, अश्यर यह की तो फिर दुनिया में मेरे चाहने वाजे कहां होते, यह अच्छा शेर है, यह कारखानों में नहीं मिलता, और शेर यह है, यह सगी बहनों का रिष्टा है, जो उर्दू और हिंदी में, कही बहनों के रिष्टा है, जो उर्दू और हिंदी में, कही दुनिया की दो जिन्दा ज़्वानों में नहीए कि दुनिया की दो जिन्दा ज़्वानों में नहीं मिलता, और फजा से शाम होते ही परिंदे रौट आते हैं जमी पर जो सुकू है आजमानों है हमी पर जो सुकू है और यहाद आ रहे हैं एक मतला एक मुझे और याद आया कि ठकन को और के बिस्तर में जाके लेख गए हम अपनी अबरे मुखरर में जाके लेख गए हम अपनी खबरे मुखरर में जाके लेख गए और तमाव उम्र हमें दूसरे से लोते रहे मगर मरे तो बराबर में जाके लेख गए हम अपनी खबरे मुखरर में जाके लेख गए हम अपनी खबरे मुखरर में जाके लेख गए एक मतला यह है कि बहुत पानी बरस्ता है तो मिटी बैच जाती है नरोया कर बहुत रोने से छाती बैच नरोया कर बहुत रोने से आती बैच जाती है और शेर यह है कि बड़े बुरे कुए में नेखियां क्यों पेकाते हैं कुए में छुपके आफिर क्यों ये नेखियां क्यों पेकाते हैं इसमें ये है कि नकाव उल्टे हुए जब भी चमन से वो गुदरता है समझ कर भूल उसके लब पे तितली बैच जाती है अश्यर ये कि यही मौसम था जब नंगे बदन छट पर कहते थे यही मौसम है अब सीने में सर्थी बैट यही मौसम है अब सीने में सर्थी बैट जाती है अश्यर ये कि कि सियासक नफ्रकों का जफ्मू भरें कीन ने लेती यहां भड़ने पे आता है व्मक्वी बैख जाते है प्रियासट ने जाता है तो मक्षी बैठ जाती है मैं दुश्मन ही सही आवाज दे मुझको महबत से सलीपे से बिखा कर देख हड़ी बैठ जाती है मैं दुश्मन ही सही आवाज दे मुझको महबत से सलीपे से बिखा कर देख हड़ी बैठ जाती है मैं इसके ना जुखाता हूँ सो यह ऐसा नहीं करती यह बिट्टी मेरे हाथों को कभी मेरा देख हुआ सो यह ऐसा नहीं करती यह मिट्टी मेरे हाथों को कभी मैला नहीं करती अश्यर समात फर्माइएगा कि खिरोनों की दुकानों की तरफ से आप क्यों गुद्रे यह बच्चे की तमना है यह समझाता नहीं फिलोनों की दुकानों की तरफ से आप को गुद्रे यह बच्चे की समना है यह समझाता नहीं करती पर शहीदों की समी है जिसको हिंदोस्तान कहते हैं कि पंजर होके भी उस दिल कभी पैदा नहीं करती है और शहीद यह करकरे ने हिंदोस्तान की हिवादत के लिए बंबई में जान ले दी थी तो उस वक्ते हमारे मुख मंतरी और आज की हमारे पुद्धान मंतरी ने उन्हें एक करोड़ रुपए इनाम के तौर पर या इजास के तौर पर उनकी पस्मी को देना जहा था लेकिन उनकी विद्वाश्री ने यह रक्म लेने से इंकार कर दिया है वह वादर है कैसे शेयर बनाता है पिपिली के भरों को नोच रेती है अजब पिपिली है पर मुझने पिपिली रोया नहीं चकती ये बच्चों की समन्ना है कि समझोता नहीं चकती एक मतला ये है कि हमारी बेटियां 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 एक मतला ये ही कि सियासत किस उनर्मंदी से सच्चाई छुपाती है सियासत किस उनर्मंदी से सच्चाई छुपाती है कि जैसे सिस्कियों का जख्म शेहनाई छुपाती है और शेह जो इसकी तह में जाता है वो फिर वापस नहीं आता सियासत किस उनर्मंदी से सच्चाई छुपाती है जो इसकी तह में जाता है वो फिर वापस नहीं आता नदी हर तैने वाले से गराई छुपाती है और जुपाती है जो कि नहीं जो सुझेट है कि ये पच्छी मैं पांट वेटियों का वाप मुंदी मैं चाहता था और कुछ दिन रहें और कुछ दिन रहें लेकिन पड़ाया धन जन्दी शप्कर उपसत कर दिया शेरिये के सियासत के सुनरमंदी से सच्चाई छुपाती है शेरिये से ये बच्ची चाहती है और कुछ दिन मा को खुछ रखना ये बच्ची चाहती है और कुछ दिन मा को खुछ रखना ये कपड़ों की मदद से अपनी जंबाई सुपाती है किसी के जख्म पर चाहत से पट्टी कौन मानेगा किसी के जख्म पर चाहत से पट्टी कौन मानेगा अगर पहने नहीं होंगी तो राधी कौन मानेगा किसी के जख्म पर चाहत से पट्टी कौन मानेगा अगर पहने नहीं होंगी तो राधी कौन मानेगा और जहां नर्टी की स्थद्थ लूटना एक खेल बन जाए यहां लगी की इस्थ लूटना एक खेल बन तुम्हारी महफिदों में हम बड़े बुड़े जरूरी है अगर हम ही नहीं होंगे तो पगड़ी कौंगे था गयो घाइ लाइ भू़े परे घाइ